तो बच्चों एग्जाम्पल नंबर सेवन में आपको कह रहा है check the divisibility of this number two one four six five eight seven, ये एक नंबर कोई दिया हुआ है बाय थ्री, मतलब हमको ये बताना है क्या एग्जैक्टली थ्री से डिविजिबल हो जाएगा, यानी कि अगर हम इसको थ्री से डिवाइड करें तो क्या रिमाइंडर जीरो आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है ना। सो, आपको डिवाइड करके नहीं बताना है यहाँ, आपको किसी रूल की हेल्प से बताना है। तो हमें पता है कि कोई नंबर थ्री से तभी डिवाइड होता है, ध्यान से सुनिए, चाहे टू डिजिट का नंबर हो, चाहे वन डिजिट का हो, चाहे फोर डिजिट का नंबर हो, चाहे फाइव डिजिट का नंबर हो, अगर सभी डिजिट्स का जो सम होता है वो अगर थ्री से डिवाइड हो जा रहा है तो नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा, ठीक। इसके लिए बच्चों आप चल सकते हो, वैसे तो मुझे पता है आप लोग को ये रूल पता होगा, बट फिर भी आप अपनी NCERT बुक में ओपन करिए, ये देखिए ये वाला पेज ओपन करो, ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आ जाइए आप। कौन सा पेज नंबर है ये? ये है पेज नंबर NCERT में स्टूडेंट्स 258 पे आप आओगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये देखिए ये दो रूल लिखे हुए हैं, divisibility रूल बाय नाइन और थ्री, ये दोनों सेम होते हैं। क्या अ नंबर एन इज, नंबर कोई एन है जो नंबर दिया होगा आपको, a number n is divisible by three if the sum of its digit is divisible by three. तो सबसे पहले ये टिक लगा लो अपनी बुक में, इसको नोट कर लो, ये एग्जाम में आपको इस क्वेश्चन में नोट करना पड़ेगा, ओके, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। A number n is divisible by three if the sum of its digits is divisible by three, otherwise it is not divisible by three, ठीक है। जस्ट मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूं बच्चों, ठीक है, जैसे कि छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि बच्चों टू सेवन ट्वेंटी सेवन, एन का वैल्यू, एन मतलब नंबर, नंबर कितना है ट्वेंटी सेवन, तो इसका सम ऑफ डिजिट्स करोगे अगर आप, सम ऑफ डिजिट्स करोगे इसका, ठीक, तो कितना आ जाएगा चेक करिए, टू प्लस सेवन, जितने डिजिट सबको ऐड कर दो कितना आ रहा है नाइन। तो जो सम आता है अगर वो थ्री से डिवाइड हो जाता है तो बताओ क्या ये थ्री से डिवाइड होगा? यस सर हो जाएगा, देख लो नाइन जो है वो थ्री से डिवाइड हो जाता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, रिमाइंडर आ गया जीरो, तो इसका मतलब दिया गया नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा, चेक कर लीजिए, ठीक। ट्वेंटी सेवन को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे तो हो तो जाता है, थ्री नाइन ज़ा कितना होता है ट्वेंटी सेवन, और रिमाइंडर कितना आ गया जीरो, ठीक। अगर हम आपको कोई नंबर दे दें बच्चों थर्टी वन, लीजिए इस बार नंबर हमने आपको दिया थर्टी वन, अब बताओ इसका सम ऑफ द डिजिट करोगे अगर आप, ठीक है, क्या करोगे, सम ऑफ डिजिट्स अगर करोगे तो कितना हो जाएगा, three plus one, three plus one यानी कितना आ रहा है फोर। अब बताओ क्या फोर थ्री से डिवाइड होता है? नहीं होता है। ये जो सम है बच्चों फोर, क्या ये थ्री से डिवाइड होता है? जवाब है नहीं होता है, देख लीजिए, ये देखिए फोर को अगर हम क्या करेंगे थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, रिमाइंडर कितना आ रहा है वन, तो ये तो थ्री से डिवाइड नहीं होता है, कौन फोर। तो इस तरीके से ये जो नंबर है थर्टी वन, ये भी थ्री से डिवाइड नहीं होगा, देख लीजिए, यानी कि थर्टी वन को थ्री से करो, मैं डायरेक्टली कर दे रहा हूँ समझ जाना, थ्री टेन ज़ा कितना हो जाएगा थर्टी, ओके, रिमाइंडर आ गया वन लो, ठीक है ना, ओके, तो ये थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है, तो ये रूल आपको आ गया होगा। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन में, एग्जाम्पल नंबर सेवन में आइए, कह रहा है check the divisibility of this number by three, okay, तो हम क्या करेंगे इस नंबर में, यहां पर आपको नंबर क्या दिया हुआ है एन, एन का मतलब नंबर, कैपिटल एन का मतलब नंबर, नंबर क्या है 2 1 4 6 5 8 7। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, sum of all digits, sum of all the digits, सभी डिजिट्स का हम सम कर देंगे स्टूडेंट्स, कर दीजिए। क्या करोगे, 2 प्लस 1, ये लीजिए 2 प्लस 1 प्लस 4, है ना, सभी डिजिट्स को सम कर दो, प्लस 6 प्लस 5 प्लस 8 और प्लस 7, चेक कर लो, ठीक, 2 plus 1 plus 4 plus 6 plus 5 plus 8 plus 7। अब देख लो आंसर कितना आ रहा है, जो आंसर है अगर वो 3 से डिवाइड हो जाएगा, यानी कि 3 की टेबल में आता होगा, यानी कि 3 का मल्टीपल होगा, तो नंबर भी 3 से डिविजिबल होगा। चलिए देखते हैं, 2 प्लस 1 3, 3 प्लस 4 कितना होता है 7, 7 प्लस 3 कितना होता है, 7 प्लस 6 कितना होता है 13, 2 प्लस 1 3, 3 प्लस 4 7, 7 प्लस 6 कितना होता है 13, 13 प्लस 5 बच्चों कितना होता है 18। ओके, तो यहाँ से यहाँ तक का सम कितना आ गया 18, इसको हमने लिख दिया, और प्लस अब आगे 8 प्लस 7 बचा, 8 प्लस 7 कितना होता है 15 होता है। अब 15 प्लस 18 कर लीजिए, कितना हो जाएगा 18 और प्लस 15 कितना हो जाएगा बच्चों, 8 प्लस 5 होता है 13, है ना, 1 जाएगा, 1 प्लस 1 प्लस 33 आ गया, ये लीजिए। सो ये जो 33 है, तो 33 सम कितना आ रहा है 33, and 33 is, is divisible by, is divisible by 3, 33 3 से डिविजिबल है, यस सर है भाई, दिखा देता हूं मैं आपको, ये लो 33 को अगर आप डिवाइड करोगे, 33 क्या है सम ऑफ द डिजिट्स, इनके डिजिट्स का सम कितना आ रहा है 33, और ये 3 से डिवाइड हो जाता है, ये लीजिए 3 1 ज़ा 3, रिमाइंडर आ गया 0, यहाँ से कॉपी करोगे 3, 3 1 ज़ा 3, रिमाइंडर आ गया 0, फाइनली रिमाइंडर आ गया 0, यानी कि जो सम है वो 3 से डिविजिबल है। इसका मतलब जो गिवन नंबर है, hence, hence the given number, hence the given number, जो गिवन नंबर है is also, is also divisible by 3, तो नंबर भी आपका 3 से डिवाइड हो जाएगा। यस सर, तो ये नंबर 3 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब आप बस इतना ही करना है एग्जाम में आपको, ठीक है। अब सुनिए, इसको वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिए, पहले नोट कर लीजिए। अब देखिए, अब मैं आपको चेक करा देता हूं कि सच में ये नंबर 3 से डिवाइड हो जाएगा, और मैं आपको चेक करा देता हूं, ठीक, ताकि आपको सेटिस्फेक्शन मिल जाए कि रूल हमारा सही है बिल्कुल ये, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, चलो इसको हटा दो साइड में, आपने नोट तो कर लिया होगा, नहीं नोट किया तो रिवर्स करके वीडियो नोट कर लीजिए। तो बच्चों नंबर क्या आपके पास, 2 1 4 6 5 8 7, ठीक। इसको अगर आप 3 से डिवाइड करोगे कितना आ जाएगा, देखिए 3 7 का कितना होता है 21, ओके। अब देखिए 21 माइनस 21 यहाँ बचेगा 0 0, यहाँ से हम 4 कॉपी करेंगे, 3 1 ज़ा होता है कितना 3, फोर माइनस थ्री होता है वन, यहाँ से सिक्स कॉपी करोगे, थ्री फाइव ज़ा होता है कितना फिफ्टीन, ओके, सिक्स माइनस फाइव होता है वन, और यहाँ से हम फाइव कॉपी करेंगे, थ्री फाइव ज़ा होता है बच्चों कितना फिफ्टीन, ओके, और रिमाइंडर यहाँ आ गया जीरो जीरो। नेक्स्ट हम कॉपी करेंगे एट, ओके, सो थ्री टू ज़ा कितना होता है बच्चों सिक्स होता है, एट माइनस सिक्स टू होता है, और यहाँ से हम कॉपी करेंगे सेवन, नाउ थ्री नाइन ज़ा कितना होता है ट्वेंटी सेवन होता है। नाउ रिमाइंडर कितना आ गया बच्चों यहाँ पर जीरो आ गया, twenty seven minus twenty seven remainder आ गया जीरो, ओके। तो इस तरीके से आप देख रहे हो कि ये जो नंबर दिया था ये थ्री से डिविजिबल है। ये चीज़ आपको एग्जाम में नहीं करके दिखानी, जस्ट मैंने आपको चेक कराया था, ओके। चलिए बढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर एट की तरफ, ओके।